आज रुद्वारी की इस पाविन धर्ती पे सभी उपस्थित जन्मानस हमारे विशेश शतिती डॉक्टर साहब डॉक्टर जग्रीश मसाजी जो दिन्वी से ती दूर से चल कर आये हैं हमारे बीच सभी समाज के संगठंट के अध्यक्ष एबन सदस्यगर हमारे बीच आये गोए लखनों से डालाराम सरोजी जिन्होंने बहुत सुन्दर भाशन दिया था भी साथी साथ मेरे ब्लॉक्टर मुख्ष जी लाजुबिया एबं शहर से आयोए अमारे नगर पारिका ध्यक्ष पतिनदी मुकेश रास्तर जी एबं सभी यहां पस्थित अमारे कद्धानगर्द, कारिकरतागर्द, बीदी सीगर्द, एबं रामेश्व लाजाजी जो आला सम साथ हैं, उनकी पूरी टीम, उनके साथ पस्थित मौजूद सभी समश्थ आला गायत, और सभी समश्य कहां इस कारिकरम में उपस्थित अबर शही पीरा पासी जी के सम्मान में आज जो यह आयोजित किया गया है कारिकरम विशाल जंसभा जो आयोजित करी गई हैं, इस में में उपस्थित सभी समस्त जन्मानस खास्त और से मेरी माताएं बहने आप सभी को मेरा साधर महश्कार और इस कारिक्रम में मुझे मुख्य अधिथी के रूप में बुलाने के लिए स्वाधर करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आज यह बहुत गौरब की बात है कि अमर शहीद वीरापासी जी का ध्वार जो क्योंकि तब मैं बहुत छोड़ी थी बच्पन में मैंने देखा था जो मेरे पिता जी ने स्वाधी एठले सिंग जी ने जिरा पंचाइड में बनवाया था अमर शहीद वीरापासी जी पर और आज यह मेरा सौभागी है कि आप लोगों के आश्रवाद से पापा के ना रहने पे आप लोगों ने मुझे विधाय बनाया और अमर शहीद वीरापासी जी पे लिए मुझे भी कुछ करने का मौका मिला जाजुद मेरिया के साथ हमारे अब बहुत सौभागी की बात है और यह खास वर से मेरे लिए परस्नल उसके भी विक्तिके दूट से भी हर बच्चा चाहता है कि हम अपने माता पिता के काम को आगे ले जाएं और आज मुझे वाकि लिए करने का मौका मिल रहा है जो काम मेरे पिताजे ने किया था जो द् अब भी धर्ती है जो उनकी पैट्रिक धर्ती है पैट्रिक गाउं है यहां उनको समानित करने का मौका मिला है यह बहुत ही बड़ी बात है मेरे लिए एक बेटी होने के नाते थी प्यूकि मैंने अब बच्च्वार से अपने पिताजी का तारिकार देखा है और हमेशा से अब अब भी अपने अब आश्रेवाद से आपने बुझे बिठान सभा पहुंचाया आपने हमारे क्रमुक्षी को मौका दिया तो अब हम लोग मिलके ऐसे कारेगर्म कर पा रहे हैं अपने चेत्र के लिए अपने बुजूदों के लिए अपने अमर्शनीदों को सम्माने क करने के लिए ये मारे लिए बहुत बड़ी बात लिए इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद तहे दिल से धन्यवाद मैं डॉक्टर साहब से कहना चाहूंगे कि आपने अभी अपने संबोधां में बहुत सुन्दर चीज़ कहीं जो आपने शिक्षा की बात करी वो मुझे बिलकुल दिलकुल चूप रही क्योंकि मेरे पता जी भी शिक्षा को लेके बहुत ही चिंत तहते थे और आपी बहुत कि यदि आज मैं इस मंच पे खड़ी मुए यदि मुझे यहां तर कोंचने का मौका मिला तो हाथो यह तो सही है कि क्योंकि मैं खेष सिंग की बेकी हूँ और आप सबका इतना लगाव रहा हमेशा पता जी के साथ पर साथी साथ इसमें मेरी शिक्षा दिक्षा का भी कही न करने का और मेरे पिताजी इसलिए हमारी शिक्षा पे बहुत जोड़ देते थे हमको भी अमेर्का में रहके पढ़ाया ताकि हम बहां से पड़के जब आए तो अपने च्छेश को जाता विक्सित करता है अभी मानी डॉक्टर साहब ने कहा कि जो भी बजट होता है किसी भी सर्कार का उसका 20% बजट जो है वो शिद्यूर कास्ट में अन्सूर जब जाती है खर्च किया जाता है ब्रॉक्सा मुझे बताने में बहुत गर्भ हो रहा है कि हमारी सदर विधान सभामी चाहे वो ब्लॉक का बजट हो चाहे वो विधायत नभी हो चाहे वो नगरपाले का हम लोग 50-70% सबसे पहले अपने हैं सबसे पहले जो भी उस समय बजट था पूरा का पूरा माने स्वादी विधाईग जी ने जो शहर के अंशिट छेट से हैं जो आउसकर्ट में गाउं है जो शहरी छेट में जुड़ गए हैं उनको विक्सित करने का काम किया जहां अन्धिकांच मात्रा में हमारे एसी समाज के लोग बसते हैं जो आपने अभी शिक्षा की बात करी आपने दरसर में इस इस बारे में बोलने ही पाले थे पर आपने उसे पहले ही इस चीश पे बात करी मुझे बहुत अच्छा रचा ये कहते हुए बहुत जादा भी आपने बोलोगी कि अभी काम चली रहा है उस दिर्शा में दिर्शा में पर हम यहां अमर शहीद वीरापासी जी के नाम से एक इंटर पॉलिज भुडने वाले हैं अर अन्य म cucumbers को भी मंचलियों को भी दे दिया है चो विभागी मंचली है और यहां हमने जमीन का चणेत करवाना भी चालू कर दिया है क्योंकि खास तर से महिनाओं के लिए और खास तर से जो यहाँ के बच्चे हैं, जो चोटे बच्चे हैं, उनको देखते हुए, मेरा बहुत मन था कि यहाँ एक अच्छे इंकर कॉलिज को बनवाया जाए, क्योंकि प्राट्षमिक तो हमारे हाँ है पर्याप मात्रा में विक्मानी बधाई जी ने दिये थे और मेरा बहुत मन्था कि हमा एक अच्छा हायर इंस्टिट्यूट हो हायर एजुकेशन का एक इंस्टिट्यूट हो तो यह मेरा स्वभाग है आफ सबको बताते हुए कि जहां तक है जल से जल हमारा वीरापासी इंटर कॉलेज का काम शुरू हो जाएता वो शारी इंस्टिट्यूट है मैंने अपने पूरे कारिकाल में ज्यादा से ज्यादा ध्यान शिक्षा विक्षा को दिया है पूरा प्रयास किया है कि कोई भी किसी भी स्कूल से संबंधित मेरे पास कोई भी समस्या आई है चाहे वो बांडरी वोल्ड की हो चाहे वो पानी की हो चाहे वो शौचाले की हो उसका काम सबसे पहले कर आया चाहे चाय मेरी नदीज में अपनी नदीज में, प्रधान नदीज में, चाय मंडेगा से, जैसे लिए तो यह मेरी प्राच मिक्ता है थी और आगे भी रहेगी सबसे पहले हमारे बच्चे जब शिक्षित होंगे तभी वो भिख्षित होंगे सीजी स्काव मेरा यही प्रयाश रहा है, कि अपनी छेत को सुरक्षित रहे होंगे, यहा ना तो कोई गुनगई होने पाए, ना तो कोई अराजतत आके हमारे लोगों को परिशान करें, हमारे गडिवों को परिशान करें यही पुरे पास साल मेरा उदेश रहा है, मेरा प्रयास रहा है, अपने छेथ को सुरक्षित चक्षा, आसपास की बुद्धालत सभाव में क्या होता है, उस चैप कोई कारेक्राम हमारे यहां ना हो, हमारे लोग खुश रहें, सुखी रहें, और कम से कम सहीं से प्रतारत ना कम से कम कोई उनको प्रतारत ना करे, कम से कम कोई उनके जमीने हड़ते काम ना करे, यही मेरा उदेश रहा है, क्यों और कुछ करना है, कम से कम अपने लोगों को सुरक्षा, संरक्षा तो दे, ताकि वो आगे पढ़ सके, और आते भी, यही मेरा प्रयास रहेगा, यही मेरी कि आप लोगों से अबेक्षा है, अनुरोध है कि इसी काम में मेरा हाथ बताएए, कंधे से कंधा मिलाते चलिए, ताकि हम अपने छेत को विकास की और तरक्टी की और दे जाए, जितना मुश्चरोधा सदय वाद के ताद धरी बूली हूँ, जहां भी आपके विदिन अज़ जहारी हूँ, बहुत रणी हूँ, और एक बात में सबसे ज़ादा में अपने ब्लोग के प्रमुख जी को धन्यवाद देना चाहती हूँ, राजुयादर जी को धन्यवाद देना चाहती हूँ, जिनोंने बहुत महनत से, बहुत शितन से इस कालिक्रम का आयोजन किया, और